कहते हैं अच्छे कर्मों का फल भले ही देर से मिले लेकिन मिलता जरूर है ये तस्वीरे इस बात को चरिथार्थ करती है चार साल की उम्र से अपने हुनर को तरास्ते हुए 60 साल तक का सफर तै किया कई बार अनेक मंचो पर नेहु नो सोरही को समान किया गया लेकिन इस बार उन्हें भारत के चौथे सबसे बड़े सम्मान पदमश्री से नवाजा गया नेहु नो सोरही ये नाम अब किसी बहचान का मोहताज नहीं नागालैंड की नेहु नो ने कलाकेक शेत्र में जो योगदान दिया वो सराहनिय है मैइ तो लेका पूरह नहीं है लेकिन बराबर एंग्जिबशिन जाता है इंडिया में इसलिए हिंदी आचे लगता है मै विभारात का हूं तो हिंदी बरना बराइगा तो बहुत चाह लगता है रहा है लगत अमने को पे रिंगा साथ भी हिंदी से बात किया हाँ जी हिंदी से बात करना पुसंद होता है गल्टी तो होता है लेकिन ऐसे बोलता है हिंदी अच्छा लगा साट वरेशिय बुनकरगे खाते में कई पुरसकार भी है उन्होंने भारत और विदेशों में भारत के प्रतेनीधी के रूप में 120 से अधिक प्रदर्शनियों और व्यापारमेलों में हिस्सा लिया है नेहुनों सुरही अपने परिवार के साथ को हीमा में रहती हैं उन्होंने 300 से अधे की युवा नागा महिलाओं को कला के रूप में सलाह और प्रसिक्षन दिया है मैं स्रीफ वेविन नहीं है फुर्व रूपार नागा मैं नन्होंने लेकिन बीद युवा नीतिं राइ फ्लावर वो पुरत शूप थी मोर टन त्री हंड़्ड़ चाहिं जादा सीलिया आप में कितनी अधे को युविजिग्य की युविजिग आप नहीं कह लिया है इंडिया के बाहर भी कभी किसी एड्यूबिशन में रहने पारी से गया था मैं, फन्फॉर्ट जर्मेनी, उसी में भी गया हूं, फिर मेमर यंगुन में भी गया, थाइलेंड में भी गया, और पेरीस, पेरीस में भी गया हाला की इतना आसान नहीं रहा कलाकार का सफर, बचपन से ही समभाल रही हैं अपने परिवार की जिम्मेदारी 1963 में जन्मी सो रही, कोही माजिले में रहने वाले अंगामी समुदाय से हैं उन्होंने 4 साल की उम्र में अपनी मा से बुनाई की कला सीखी और वो 6 साल की उम्र में कपड़े बुनना सीख चुकी थी, जोकी उस समय में एक बड़ी उपलब्धी थी तब यह नागा महिलाओं का मुख्य व्यवसाई भी हुआ करता था मेरा ममी नम बला आप फेमिली में एकला हो तो आप बारा बाई लो का बाई लो का लेक पूर बनाना पड़ेगा इसलिए हम सुर किया फोर येर्स से ममी का पास तो रास हुदा एक जबसे हम सब्सक्राइब होाई नम है इतने दिनों से ये काद बाई अपलगे हुए है मैं चार साल से स्था साथ हो गया मैरा ममी का साथ तो शींदार मेरा ममी टूब से मुख्यर इह लेकिन सुटा मिलता है सुटा काम करता है इस अभी तूप हो गया इतने साल हो गया लग बहुत साल हो गया अब तो 60 साल हो रहा है नेहुनो सोरही बताती हैं कि लोकल फॉर वोकल के मोटो के साथ इंडियन कल्चर को आगे ले जाना उनका उद्देश है नागा लैंड की ये पारंपरिक कला जंदा रहे उनकी हमेशा यही कोशस रहती है यह कला धीरे धीरे गायब हो रही है जिसके परणाम स्वरूप वहगली पीड़ी को यह कोशल सिखाने के मशन पर हैं जो उन्होंने अपने यूवावस्था में सीखा था जो पर लाओ की यह में अपने की यूवावस्था भ्यादा की यूवावस्था रही है